नमस्कार दोस्तों आप सब लोगों का स्वागत है मेरे और आपकी यूटूब चैनल ट्रेंडिंग इंडिया पर एक बार फिर से मैं आपके साथ लेके आया हूँ कि हमारे स्मार्ट फोन के कुछ फिचर्स जो आने वाले समय में चेंज होने वाले है नोदस ऐसे फिचर्स है जो मैं आपको बारी बारी से बताऊंगा और वो ऐसे फिचर्स जो या तो बिल्कुली नए जुडने वाले है या फिर उनमें कुछ चेंज होके वो आपके स्मार्ट फोन में जब अब नए जो भी स्मार्ट फोन आएंगे इंडिया में लॉंज ओने स्मार्ट फोन तो उनमें सब में यही होने वाला है तो चलिए मैं सुरू करता हूं बारी बारी से सबसे पहले बात करते हैं हम फिंगर्प्रिंट स्केनर की तो जो फिंगर्प्रिंट स्केनर आपने देखा भी होगा ओपो का फोन आया है भी वो का फोन आया है उनके अंदर कि fingerprint scanner इन स्क्रिन में आने लगा है स्क्रिन के उपर आने लगा है Oppo F9 Plus देखा आपने तो उन में क्या है कि वो fingerprint scanner स्क्रिन के अंदर ही आने लगा है और ऐसे ही 17 अक्टॉम्बर को साइद लोन चोगा OnePlus 60 उसमें भी यही देखनों के मिलेगा आपको तो यह थी fingerprint की बात जो आपको पहले मिला करता था पिछे या फिर बटन के रूप में सेमसंग में आगे तो वो सब बंध होने वाला है फुचर अगले जो आने वाले फोन है उन में और साइद fingerprint यह अट जाएगा केवल security के लिए face ID रखी गई है फिर हम अगले दूसरे टाइप पर चलते हैं तो वहां पर हम बताएंगे headphone jack तो अब आने वाले फोन में क्या होगा headphone jack जो है वो 3.5 mm headphone jack बिल्कुल हिटा दिया जाएगा और टाइप C के रूप में आएगा फिर वो और इसी प्रकार thread में चलते हैं तो हम देखते हैं microSD card का slot जो है वो बिल्कुल हिगा जाएगा क्यों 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 क्या है कि अब जो जितने भी smartphone आएगे ना उन में सब में क्या होता है कि जो storage है वो पहले से ही इतना दिया होगा आपके लिए इसलिए आपको एक्स्टा कोई external microSD card लगाने की जरूरत ही नहीं होगी क्योंकि वो sufficient storage दिया रहेगा पहले से ही तो इसलिए वो भी अटने वाला है और जो आपके पास charger है आपने देखा होगे कि आजकल कार में कार में भी खुद का wireless charger दिया होता है पेड़ दिया रहता है charging के लिए तो बस वही पेड़ आने वाले सारे smartphone के लिए अब आपको कहीं भी adapter या आपकी cable charging cable यह गूमते नहीं रहना पड़ेगा बिल्कुल wireless charging होगी अगले step पर चलते तो है जो speaker देखते हैं आप अपने mobile में या तो बेक में होगा या फिर एकदम नीचे charging slot के पास में speaker देखा होगा आपने तो speaker आपको मिलेगा ही नहीं smartphone में आपको speaker जो देखने को मिलेगा वो होगा in display जैसे fingerprint in display होता है वेसे speaker भी in display होगा और इनके अंदर इसका एक example दिया है वीओनेक्स का वीओनेक्स जो स्मार्टफोन है उसके अंदर ऐसी कुछ दिया गया है तो speaker भी change होने वाल है और volume button या volume brokers जो है वो भी बिल्कुल हट जाएंगे क्योंकि power button को multi functional बना दिया जाएगा उसमें कि power button से ही आप double press या triple press करने से volume down कम ज्यादा कर सकते हैं तो सारा काम power button का होगा एक ही button रहेगा केवल power button बस और कुछ नहीं दिया जाएगा और अब जो है वो बहुत ज्यादा flexible smartphone आने वाले है foldable smartphone आने वाले हैं और इनके उपर काम कर रही है जैसे Xiaomi भी ऐसा smartphone बनाने वाली है सेमसंग पहले से कर रही है तो यह था foldable के लिए और इन display speaker वाली बात होई चुकी है पहले ही तो यह वही वही चीज है यह तो और जो camera होगा न वह आप जैसे आपने देखा है अभी अभी सेमसंग ने लांच किया था तीन camera वालो smart phone तो वह जो है अब बंद होने वाले आपने देखा dual camera triple camera तो वह कुछ नहीं है वह एक ही camera में single lens rear camera होगा क्यों एक ही camera होगा उसी के अंदर अलग-अलग type के lenses दिये जाएंगे अलग-अलग type के उसके अंदर lenses दिये जाएंगे जिसे के आप अपना बूके mode या फिर जो भी है dual camera का जो काम होता है वह सब एक की rear camera से कर पाऊगे तो ऐसे single camera से वह सब काम हो जाएगा तो यह थी सब बहुत टिप्स जो थी या फिर मैं कहूं जानकारी जो थी वह आने वाले 19 ऐसे फिचर्स है जो हमारे smartphone में हमें देखने को मिलेंगे तो यही था आज के इस वीडियो में thank you guys for watching this video see you soon and keep supporting me like करे subscribe करे और share करे